नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं UKSSSC and UKPSC Craker में। तो Uttarakhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष डॉक्टर राकेश कुमार द्वारा 19 जनवरी 2023 में आपका आयोग की आगामी परीक्षाओं के लिए सूचिता और गोपनीयता के दृष्टिकोण से आवश्यक कदम उठाए गए हैं। तो इससे पूर्व में जो परीक्षा आपकी हुई थी पुलिस कांस्टेबल की, तो उसमें आप लोग समझ सकते हैं जो स्टेटमेंट अध्यक्ष जी द्वारा दिया गया है कि उसमें भी आपकी सूचिता बाधित हो सकती है, क्योंकि आगामी परीक्षाओं में सूचिता बाधित ना हो इस कारण से जो है आपका आवश्यक कदम उठाए हैं। तो जैसे कि जो आपका पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा है वो आपका पटवारी से पहले हो गई थी आठ जनवरी को, तो उसमें भी आपका संदेह रहेगा कि उसमें आपकी सूचिता और गोपनीयता भंग हुई है। साथ में आगामी जो परीक्षाएं रहने वाली है जिसमें कि नई टीम तैनात की जाएगी, जो परीक्षा रहेगी उसमें पुलिस और इंटेलिजेंस विभाग द्वारा स्थापित की जाएगी। तो कड़ी सुरक्षा के बीच जो है आपका ये परीक्षा रहने वाली है। प्रश्न पत्र जो है आपके बनाए जाएंगे, जो प्रश्न बैंक जिसे कहेंगे, जैसे कि 380 प्रश्न जो हैं आपके उसमें लीक हो गए थे पुलिस पटवारी में। उसी तरीके से अगर पुलिस में भी इस तरीके का प्रकरण सामने आ सकता है तो बहुत बड़ा जो है इसमें भी आपका लीक होने के चांसेस रहेंगे। तो ये आपका जो पटवारी का है पेपर, जिस तरीके से आयोग ने बताया था 12 फरवरी को, और वन आरक्षी का 9 अप्रैल को रहेगा। ठीक है, तो ये चीज़ें तो सेम रहने वाली है और मुख्य परीक्षा आपकी 23 तारीख से 26 तारीख तक रहने वाली है। साथ में जो अकाउंटेंट, असिस्टेंट अकाउंटेंट की परीक्षा है वो भी आपकी 19 तारीख को ही रहेगी। ठीक है, अभी स्टेटमेंट नहीं दिया लेकिन आयोग ने जो जहाँ तक जानकारी मिल रही है कि वो भी आपकी 19 तारीख को ही रहने वाली है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है जो एसटीएफ जो जांच कर रही थी उसके बाद एसआईटी को जांच दे दी गई है। उसके बाद जो है आयोग ने वर्तमान में जो सभी परीक्षाएं हैं उससे संबंधित पहलुओं को ध्यान में रखते हुए जो आपका आंतरिक रिपोर्ट जो है तैयार की जाएगी एक सप्ताह के भीतर। पहले आपने देखा होगा कि फॉरेस्ट गार्ड में आपकी क्लीन चिट दे दी गई थी, उसके बाद फिर आयोग को ऐसी क्या जल्दी आई कि उन 9 तारीख को ये जो एग्ज़ाम है उस, उसको पोस्टपोन करके 9 तारीख को कर दिया गया, जबकि 22 तारीख को ये एग्ज़ाम होने वाला था। आयोग ने पहले ही क्लीन चिट दे दी थी, तो किस हिसाब से ये क्लीन चिट दी गई थी, फिर उसके बाद 9 अप्रैल को शिफ्ट कर दिया गया। तो ये काफ़ी बड़ा सवाल रहने वाला है। उसके बाद सबसे बड़ा, जितनी भी ये परीक्षाएं होने वाली उससे पहले नकल विरोधी कानून आना बहुत ज़रूरी रहेगा। ठीक है, तो नकल विरोधी कानून होना चाहिए जिसके बाद ही ये परीक्षाएं होनी चाहिए। तो परीक्षाएं टाइम पे रहे, ठीक है, तो जो ये डेट दी गई है उन्हीं डेटों में ये परीक्षाएं होनी चाहिए। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट रहेगा कि जो आपका ये एक हफ्ता में जो आपकी आंतरिक रिपोर्ट है वो निकले, उससे पहले जो है आयोग को सीबीआई जांच ज़रूर इसकी करानी चाहिए। ठीक है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी और युवाओं में भी एक विश्वास पैदा होगा आयोगों में। दोनों आयोगों की जो है सीबीआई जांच होना बहुत आवश्यक हो गया है इस समय में, क्योंकि सूचिता प्रतिदिन जो है बात होते रह रही है और जो आपके अध्यक्ष हैं और इनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि इनको जो है मीडिया के सामने आना चाहिए और अपनी बात रखनी चाहिए। सिर्फ एक प्रेस विज्ञप्ति जारी करने से काम नहीं चलेगा। ठीक है, तो ये काफ़ी चीज़ें हैं जिसमें कि जो नैतिकता है राकेश कुमार जी की, उनकी होनी चाहिए और उनको सामने आना चाहिए प्रेस के कि किस तरीके से ये प्रकरण रहा था, उनको बताना चाहिए कि किस तरीके से पेपर लीक हुआ था, आगामी जो परीक्षाएं हैं वो किस तरीके से कराएंगे, सूचिता और गोपनीयता पे वो क्या अहम कदम उठाने वाले हैं। तो ये सभी प्रकरण में उनको बात करनी चाहिए। तो परीक्षाएं आपकी जिस तरीके से हैं उस तरीके से होनी चाहिए, लेकिन सबसे मेन है सीबीआई जांच और आपका जो नकल विरोधी कानून है उसको होना चाहिए। साथ में जो महिला आरक्षण है वो भी आपका अभी से लागू होना चाहिए। ये नहीं कि जब वो बिल पास होगा और जो ये नकल विरोधी कानून है जब वो बिल पास होगा तब से लागू होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। जब ये परीक्षाएं हो रही है इसी के साथ जो है गतिमान होना चाहिए। तो।